Welcome to the High Priestess Tarot. I hope आप सब लोग खुश हो, हैप्पी हो, हेल्दी हो, अपना ध्यान रख रहे हो। सो, आज मैं वापस आ गई हूँ एक जनरल ज़ोडिएक रीडिंग के साथ। सो, आज मैं बात करूँगी मेरे टॉरसेस के बारे में। सो, अगर आपके चार्ट में कहीं पे भी टॉरस है, आपका sun moon rising Venus sign, कहीं पे भी आप ये रीडिंग देख सकते हैं, ये रीडिंग आपको रेजोनेट कर सकता है। बट uh, याद रखना ये एक जनरल रीडिंग है, सो जितना रेजोनेट करे प्लीज़ उतना ही लेना। ये रीडिंग है आपका January 15th से लेके January 31st तक 2021। एंड ऑल्सो मेरे बारे में जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए होगा वो नीचे मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। So let us start Taurus and let us see आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो। Um, Taurus is in love. Okay, so we have the High Priestess, Page of Cups, Temperance, Seven of Wands, Ace of Cups, and the Fool. Okay. So Taurus यहाँ पे um, in love मुझे जो दिख रहा है that is definitely यहाँ पे एक नया रिफ्रेशिंग एनर्जी है। या तो आप किसी एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप है आपके लाइफ में, एग्जिस्टिंग पर्सन है आपके लाइफ में, um, जिसके साथ आप सब कुछ हील करना चाहते हो, जिसके साथ आप सिचुएशंस को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हो। मे बी आप दोनों सेपरेशन में हो, या मे बी आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स है, या कंप्लीट ब्रेकअप हो चुका है, बट आप स्टिल उस पर्सन के साथ यहाँ पे एक न्यू बिगिनिंग चाहते हो, यहाँ पे एक न्यू बिगिनिंग चाहते हो उस पर, सेम पर्सन के साथ। आ, या तो कुछ लोग कम्प्लीटली एक डिफरेंट पर्सन चाहते हो, कम्प्लीटली एक न्यू रिलेशनशिप चाहते हो, एक न्यू बिगिनिंग चाहते हो अपनी लाइफ में। बट आई थिंक कि अगर आप ऑलरेडी आपके माइंड में कोई पर्सन है जिसके साथ आप एक रिफ्रेश लाइक एक फ्रेश एनर्जी चाहते हो, एक न्यू बिगिनिंग चाहते हो, आई थिंक आप काफ़ी ज़्यादा सीक्रेटिव हो अपने फीलिंग्स को लेके। मुझे नहीं लगता टॉरस कि आप अपने फीलिंग्स को ज़्यादा जाहिर कर रहे हो, आप अपने फीलिंग्स के बारे में ज़्यादा लोगों से कह रहे हो। आई थिंक आप काफ़ी ज़्यादा सीक्रेटिव हो, आप अपने वॉल्स को अप करके रखे हो, आपके बाउंड्रीज अप है, आप लाइक uh, किसी के सामने वल्नरेबल नहीं हो, आप किसी के भी सामने uh, अपने हार्ट को ओपन नहीं कर रहे हो, स्पेशली इस पर्सन के सामने जो आपके माइंड में है, बिकॉज आई थिंक आप उनके फीलिंग्स के बारे में श्योर नहीं हो। आप श्योर नहीं हो कि क्या वो सेम पर्सन सेम मिस्टेक करेंगे, क्या वो अभी भी आपसे प्यार करते हैं, क्या अभी भी वो अट्रैक्टेड है, या फिर उनके लाइफ में क्या है। सो सिंस यहाँ पे एक uh, थोड़ा बहुत फॉर्म ऑफ कन्फ्यूशन है टॉरस, um, आप बेसिकली खुद को बहुत सीक्रेटिव रख रहे हो। मे बी आप चुप चुप के उस पर्सन के बारे में सोच रहे हो या स्टॉक कर रहे हो या लोगों से पूछ रहे हो। कभी कभी आप खुद को डांट रहे हो कि क्यों आप उस पर्सन के बारे में सोच रहे हो या क्यों आप न्यू बिगिनिंग चाहते हो कुछ लोगों के लिए, बट आप स्टिल यहाँ पे एक न्यू बिगिनिंग चाहते हो, आप हील करना चाहते हो खुद को। आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ये पर्सन आके अपोलोजाइज करे, ये पर्सन आके आपसे सॉरी कहे, या इस, ये पर्सन आके सॉरी कहे क्योंकि इस पर्सन ने गलती किया था, इस पर्सन अपना गलती रियलाइज़ करे। आप ये चाहते हो टॉरस कि पहले ये ये रियलाइज़ करे ये पर्सन कि ऐसा क्यों हुआ या क्यों आप गुस्सा हो या आ, उन्होंने क्या गलती किया है। आप अभी भी एक काइंड ऑफ वेटिंग एनर्जी में हो जहाँ पे आप खुद के ऊपर भी काम कर रहे हो, आप खुद को भी हील कर रहे हो, एट द सेम टाइम आप थोड़ा सा क्यूरियस हो इस पर्सन के बारे में कि क्या ये पर्सन रीच आउट करेंगे, क्या ये पर्सन ने रियलाइज सॉरी क्या ये पर्सन ने रियलाइज़ किया है कि इन्होंने क्या गलती किया। सो, यहाँ पे एक मिक्स्ड एनर्जी है। एंड बाकी लोग आई फील आप कम्प्लीटली एक न्यू डायरेक्शन चाहते हो लाइफ में, आप एक न्यू रिलेशनशिप चाहते हो, एक न्यू पर्सन चाहते हो, बिकॉज आप पुराना किसी भी रिलेशनशिप में इंटरेस्टेड नहीं हो। आप एक ब्रांड न्यू बिगिनिंग चाहते हो, बट उससे पहले आप या तो हील कर रहे हो खुद को like previous traumas, previous heart breaks से, या तो आपको हील करने की ज़रूरत है। अगर आप सारे चीज़ों को खुद पे दबा के रख रहे हो अपने दिल के अंदर, सारे फीलिंग्स को, गुस्से को, रिजेंटमेंट्स को, दर्द को, आई थिंक टॉरस बहुत ज़रूरी है कि आप खुद को हील करें। उसके बाद आप ये न्यू बिगिनिंग डेफिनेटली देख पाओगे, but healing is very important. Okay, so let us see, जहाँ जो लोग यहाँ पे एक पर्सन के साथ डील कर रहे हो, आपके पर्सन की एनर्जीज क्या है, currently what is going on with your person Taurus. Okay, we have the Eight of Cups, we have the Emperor, Two of Swords, Seven of Pentacles, Queen of Swords, and the Wheel of Fortune. Hmm. So अगर मैं ज़ोडिएक्स की यहाँ पे बात करूँ तो मेरे पास है पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो, लाइक आपके पर्सन की मैं बात कर रही हूँ, Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn and Cancer. ठीक है, साइंस um, उतना ज़रूरी नहीं है, कोई भी ज़ोडिएक साइन के हो सकते हैं वो पर्सन, बट अगेन आपकी पर्सन की एनर्जीज क्या है टॉरस। आई थिंक आपके पर्सन पहली बात तो वो एक बहुत ही लॉजिकल माइंडसेट में है। Um, आप जहाँ पे थोड़े बहुत इमोशनल नज़र आ रहे हो मुझे आपके पर्सन के साइड से मुझे कुछ ज़्यादा इमोशंस नहीं फील हो रहा है। I think first of all ये पर्सन बहुत रीजंस ढूंढ रहे हैं। uh, अगर ये सेपरेशन हुआ है इस पर्सन के साथ आपका या जो भी प्रॉब्लम्स है आई थिंक ये पर्सन उस पूरे प्रॉब्लम को उस पूरे सिचुएशन को बहुत लॉजिकली देखने की कोशिश करे या लॉजिकली देख रहे हैं। ठीक है इस पर्सन को लगता है ये पर्सन खुद के एक्शंस को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं चाहे वो एक्शंस सही थे या गलत मुझे नहीं पता बट यहाँ पे एक एनर्जी है कि ये पर्सन बेसिकली खुद को जस्टिफाई कर रहे हैं। बेसिकली ये सोच रहे हैं कि अगर ये मेंट टू बी है अगर ये डेस्टिनी है आप दोनों के दोनों का मिलना या रिकन्सिलिएशन या जो भी देन वो होगा। बट इस पर्सन के साइड से ये पर्सन बहुत ही क्लोज्ड ऑफ है ये पर्सन बहुत ही अनइमोशनल है। कुछ लोगों के लिए इस पर्सन को लगता है कि मे बी टाइम सही नहीं था आप दोनों का आ, या आप दोनों के बीच में कुछ प्रॉब्लम्स था या ये डेस्टिनी नहीं था कि आप दोनों साथ में रहो या चीज़ें पॉजिटिव रहे। But at the same time ये पर्सन आपको कम्प्लीटली भूल भी नहीं सकते। लाइक like, कहीं ना कहीं आप अभी भी इस पर्सन के माइंड में हो कहीं ना कहीं घूम फिर के ये पर्सन आपके रिलेशनशिप के बारे में सोचते हैं आपके कनेक्शन के बारे में सोचते हैं। एट द सेम टाइम ये पर्सन उस जब भी लाइक like, आपकी मेमोरीज या आप इस पर्सन को याद आते हो ये पर्सन पूरे सिचुएशन को जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं लॉजिकली कि ऐसा हुआ था इसलिए ऐसा हुआ इसने ऐसा कहा था इसलिए ऐसा हुआ। बेसिकली वो एक लॉजिकल एक एक्सक्यूज़ ढूंढते हैं ये लॉजिकली डिफाइन करते हैं ताकि उनको बस एक रीज़न रहे कि हाँ अगर मुझे बुरा लग रहा है इस कनेक्शन के लिए मेरे पास एक रीज़न है कि क्यों ये वर्कआउट नहीं किया एंड दैट्स इट मुझे ज़्यादा इमोशंस नज़र नहीं आ रहा है to be honest and also ये पर्सन भी ये सोचते हैं कि आपकी फीलिंग्स क्या है इस वक्त। क्या आप क्या सच में फील कर रहे हो या आप क्या सोच रहे हो इस पर्सन के बारे में। सो, वो सारे क्यूरियोसिटीज़ इस पर्सन के अंदर है आपके बारे में। आ, वो सारा कुछ ये पर्सन जानना चाहते हैं बट आई डोंट थिंक ये पर्सन आपसे बात कर रहे हैं इस वक्त या आप दोनों कांटेक्ट में हो। ऑल्सो uh, ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा कंट्रोलिंग है। लाइक like, जब बात आती है इनके इमोशंस की या ओवरऑल इनके um, बाहर वाला जो इमेज है बाहर का जो इनका मास्क है फेस है उसकी आ, ये बहुत ही कंट्रोलिंग है। लाइक like, ये बहुत ही इस वक्त um, एक अनइमोशनल या इमोशनली अनअवेलेबल पर्सन है जो अपने लाइफ को कंट्रोल कर रहे हैं जो बेसिकली लॉजिकल प्रैक्टिकल चीज़ें कर रहे हैं लाइफ में। आ, चाहे इनकी फीलिंग्स कुछ भी हो आई डोंट थिंक ये किसी को भी वो देखने दे रहे हैं। आई थिंक इनका जो इमोशंस है इन्होंने जानबूझ के क्लोज ऑफ करके रखा है ये जानबूझ के अपने इमोशंस के टच पे नहीं है इन्होंने अपने इमोशंस को कम्प्लीटली क्लोज डाउन कर लिया है।
Taurus, ये पर्सन डेफिनेटली कोशिश कर रहे हैं to walk away from this situation, इस कनेक्शन से, इस एंडिंग से हील uh, होने का, इस एंडिंग से बाहर जाने का, वॉक अवे करने का, मूव ऑन करने का अपने लाइफ में। बट ये पर्सन हंड्रेड परसेंट वो कर नहीं पा रहे हैं बिकॉज कहीं ना कहीं um, इनको आपका याद आता है, कहीं ना कहीं अभी भी वो जो मेमोरीज़ है या आप दोनों के बीच में आप दोनों ने जो भी जितना साल अपने साथ में आप दोनों थे या महीने आप दोनों थे, दिन आप दोनों थे, डजेंट मैटर, um, वो इस पर्सन को अभी भी याद आता है। ये पर्सन लॉजिकली रीज़न आउट करने की कोशिश कर रहे हैं पूरे चीज़ों को again, at the same time ये सोच रहे हैं कि अगर ये मेंट टू बी है, अगर ये डेस्टिनी um, है, देन मे बी आप दोनों फिर से साथ आओगे कभी, मे बी आप दोनों फिर से, आप दोनों का मुलाकात होगा कहीं, बट uh, ये खुद से कुछ भी action I don't think put कर रहे हैं इस वक्त टॉरस, ठीक है। So let us move on to your career and finances वाला reading. Career and finances for my Tauruses. Career and finances. Let's see. Wow, Wheel of Fortune, Four of Swords, the shadow side. I'm seeing a lot of tension regarding something. Okay, we have the Sun, Queen of Swords, and the Three of Pentacles. Beautiful energy. मुझे सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग जो लग रहा है आपके इस करियर सिचुएशन में वो है ये शैडो साइड और ये सन एकदम अगल बगल है। You know, darkness and light, sadness and happiness, clarity and like darkness and clarity दोनों साथ में है। So this is very interesting Taurus. पहली बात डेफिनेटली यहाँ पे एक एनर्जी है ओवर थिंकिंग का, um, कि आप कंफ्यूज्ड हो, आप ओवर थिंक कर रहे हो, आप श्योर नहीं हो, आप कॉन्फिडेंट नहीं हो किसी सिचुएशन के बारे में, अपने करियर वाले सिचुएशन में ऑफ कोर्स। um, आपके जो ड्रीम्स हैं, एम्बिशंस हैं, वो मुझे दिख रहा है टॉरस, बट आपको ये मालूम नहीं है कि आप कैसे उस ड्रीम्स को पूरा करोगे या कैसे आप um, उस मुकाम तक पहुंचोगे जो आप हमेशा से चाहते थे। बिकॉज़ ये जो भी ड्रीम है या ये जो भी पर्पस है आपका, आई डोंट थिंक ये नया है। आई थिंक ये आप हमेशा से करना चाहते थे, ये आप हमेशा से बनना चाहते थे, इस मुकाम तक आप हमेशा से पहुंचना चाहते थे। बट um, कहीं ना कहीं जाके आपको लगता है that you are not good enough, या कहीं ना कहीं जाके आपको लगता है कि मुझसे ये नहीं हो पाएगा या मुझ में ये टैलेंट नहीं है, वो टैलेंट नहीं है। कुछ लोगों के लिए आ, मैं कहूँगी कि ये सिर्फ आपका करियर नहीं है, कुछ लोगों के लिए ये आपका लाइफ पर्पस है जो आप फॉलो कर रहे हो। एंड जब आप वो करते हो पहले पहले it is never easy, you know, it is never easy. But ये चाहे आपका लाइफ पर्पस हो, ये चाहे आपका करियर हो, ये जो भी हो, आप डेफिनेटली एक पॉइंट ऑफ टाइम में हो जहाँ पे आपको पता नहीं है कि आप कौन से डायरेक्शन में जा रहे हो। कभी-कभी आपको लगता है that you are feeling lost, आप खो गए हो, आ, आप श्योर नहीं हो कि क्या आप अचीव करोगे वो टारगेट या नहीं करोगे। Like there is a back and forth energy. आपका जो प्रोग्रेस है मे बी वो बहुत स्लो है, इसलिए आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या मैं सच में प्रोग्रेस कर रही हूँ या क्या मैं सेम जगह पे अटकी हुई हूँ या क्या मैं लाइक प्रोग्रेशन नहीं हो रहा है मेरा, क्या हो रहा है। सो, थोड़ा सा एनजाइटी है, थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन है, लाइक व्हाट इज़ हैपनिंग और what do I do. Maybe आप दूसरे लोगों को देखते हो एंड कंपेयर करते हो कि वो पर्सन कितना अच्छा कर रहा है लाइफ में, वो भी मेरे एज का है, वो कितना अच्छा लाइक डिग्रीज हासिल की है मेरे एज में, बट मैंने क्या किया। सो, बहुत सारे एनर्जीज हैं यहाँ पे जो सेल्फ डाउट है, सेल्फ सबोटाज है, I am not good enough वाला एनर्जी है, which is very dark energies जो आप कैरी कर रहे हो Taurus. But the situation can change अगर आप कंट्रोल अपने हाथ में लोगे तो। अगर आप इस इन फियर्स को, ये ओवर थिंकिंग वाले एनर्जीज को जीतने दोगे अपने लाइफ में, ऑब्वियसली आप क्लैरिटी नहीं देख पाओगे। ऑब्वियसली अगर आप जितना फियर करोगे, आप जितना डरोगे, आप जितना ये एनर्जीज में रहोगे, उतना ही फियर आपके लाइफ में आएगा, उतना ही डाउट्स आपके लाइफ में आएगा, like doubtful situations, fearful situations. So it is very important that you move towards the light, because definitely यहाँ पे सन है। हर एक डार्क सिचुएशन के बाद एक पॉजिटिव सिचुएशन आएगा, हर एक रात के बाद एक दिन आता है Taurus. So you have to believe. अगर आप इस वक्त स्ट्रगल कर रहे हो, अगर आप बहुत ख़राब टाइम से गुजर रहे हो financially, it does not matter आप क्या कर रहे हो, आप लाइफ में क्या बनने की कोशिश कर रहे हो। कुछ लोग डॉक्टर बनने की कोशिश कर रहे हो, कुछ लोग बस एक नौकरी के लिए स्ट्रगल कर रहे हो। सो, कोई भी हो सकता है, कुछ भी आपका सिचुएशन हो सकता है, बट ऑलवेज रिमेंबर, अगर आप कॉन्फिडेंट हो, अगर आपके अंदर वो लाइक कंट्रोलिंग पावर है, अगर आपके अंदर वो डिटर्मिनेशन है कि मैं हार्ड वर्क करूँगा या करूँगी एंड मैं ये टारगेट अचीव करके दिखाऊँगी सबको, क्योंकि मैं ये करना चाहती हूँ, I believe in myself, I can do this. अगर आप ये बोलोगे खुद से, एटलीस्ट अगर आप सुबह उठ के ये खुद से मिरर में देख के भी बोलोगे, this will help you, because आप कर सकते हो, आप में वो कैपेसिटी है, आप में वो इंटेलिजेंस है टॉरस। ये जो भी मुकाम तक आप पहुँचने की कोशिश कर रहे हो, अगर आप हार्ड वर्क करोगे, अगर आप एक डिसिप्लिन फॉलो करोगे, कुछ लोगों के लिए द मैसेज इज़ कि आपका जो टाइम टेबल है या आपका जो रूटीन है वो डिसिप्लिन्ड नहीं है। यू नीड टू टाइम, या तो टाइम मैनेजमेंट करना है आपको, या तो एक डिसिप्लिन्ड रूटीन फॉलो करना है आपको। एंड uh, बाकियों के लिए अगर आप हार्ड वर्क कर रहे हो, आज आपको सक्सेस नहीं दिख रहा है, it's okay, it's okay Taurus, but इसका मतलब ये नहीं कि आप रोक दो या उस हार्ड वर्क करना छोड़ दो या गिव अप कर दो लाइफ में। That is never an option, ठीक है। I see that when the right time will come, आप डेफिनेटली शाइन करोगे, आप डेफिनेटली सक्सेस देखोगे। मोस्ट ऑफ यू, आप लोग फिनेंशियल क्राइसिस के अंदर से गुजर रहे हो इस वक्त, I can understand, but the the thing is that don't give up, don't give up. आपको इस वक्त इमीडिएटली शायद सक्सेस नहीं दिख रहा है, बट अगर आप गिव अप कर दोगे, ऑलवेज रिमेंबर आप कभी सक्सेसफुल नहीं रहोगे if you give up, you know. But अगर आप चलते जाओगे, अगर आप जितना भी प्रॉब्लम हो, अगर आप वो ट्रस्ट रखोगे अपने अंदर, obviously you will see success one day. Because बुरा टाइम किसी का हर लाइक हर समय बुरा टाइम नहीं हो सकता। हर बुरे टाइम के बाद एक अच्छा टाइम डेफिनेटली आएगा, सक्सेस डेफिनेटली आएगा Taurus. Okay, beautiful reading. So don't stop, Taurus, and don't um, give up. Don't give up. Okay, let us see general messages. Five of Wands. What is this conflict? General messages, Strength, Ace of Cups, Nine of Swords, Ten of Swords, Knight of Pentacles. Hmm. Um, general messages, I think Taurus, यहाँ पे first of all अगर आप worried हो किसी situation में, the, the message that is coming through is अगर कुछ ख़त्म हो गया है, um, कोई friendship, relationship, job, um, determination, motivation, जो भी ख़त्म हो गया है आपको लगता है, um, बट आप नहीं चाहते हो, you can restart any day you want. या वहाँ पे एक रीस्टार्टिंग एनर्जी मुझे नज़र आ रहा है Taurus. Something that has ended will start again, something positive. मैं नहीं कह रही हूँ कि अगर आपने कुछ बुरा आदत अपना ख़त्म किया है आप वो स्टार्ट कर रहे हो, नहीं। Something that you thought has ended. Maybe आपको लगता है कि आ, मैं तो पहले बहुत मोटिवेटेड थी काम करने के लिए, मेरा मोटिवेशन ख़त्म हो गया है, हो गया है, आ, मैं कभी मोटिवेटेड फील नहीं करूँगी, या फिर लाइक मुझ में कोई प्रॉब्लम आ गया है, आ, मैं अब पहले जैसी अच्छी नहीं रही, मैं अब पहले जैसे काम नहीं कर सकती, या फिर कोई फ्रेंडशिप है या रिलेशनशिप है जो ख़त्म हो गया है ओवर द टाइम, आपको लगता है ये तो बियॉन्ड रिपेयर है या ये इम्पॉसिबल है होना। सो, कुछ एक चीज़ है जो आपको लगता है इम्पॉसिबल है, या कुछ एक है जो आपको लगता है कि ये तो कभी नहीं हो सकता, या ये ख़त्म है, ये finished, done with. I think उस सिचुएशन में आप एक रीस्टार्ट देख पाओगे, इवन दो वो रीस्टार्ट बहुत स्लोली होगा, बहुत कामली, स्लोली, धीरे धीरे, मे बी एक साल लग जाए, मे बी दस महीने लग जाए, बट होगा। एंड वो रीस्टार्ट पॉजिटिव होगा, सबसे बड़ा बात, पॉजिटिव होगा। बट डेफिनेटली यहाँ पे टॉरस आप कंफ्यूज्ड हो एक लव सिचुएशन में, या फिर आप कॉन्फ्लिक्टेड हो एक लव सिचुएशन में। चाहे ये कुछ लोगों के लिए एक पुराना लव सिचुएशन है, um, कुछ लोगों के लिए नया है। आपको आपको कन्फ्यूजन है कि अगर ये नया है, आपको कन्फ्यूजन है कि क्या आपको लाइक आगे जाना चाहिए, इस सिचुएशन को ट्रस्ट करना चाहिए। अगर ये पुराना सिचुएशन है, ऑब्वियसली आपको पता नहीं है कि इस सिचुएशन में चल क्या रहा है, आपके पर्सन आखिर चाहते क्या है, हो क्या रहा है। So there is a lot of confusion and conflict. कुछ लोग कम्प्लीटली लव को अपने लाइफ से दूर रखने की कोशिश कर रहे हो बिकॉज आप टायर्ड हो लव सिचुएशन से। कुछ लोगों के लिए ये एक नया शायद लव ना हो बट फ्रेंडशिप हो सकता है, जॉब ऑफर्स भी हो सकते हैं, बट समथिंग न्यू। आप चाहते हो कुछ नया, आप चाहते हो कि ये करंट सिचुएशन जो है ये चेंज हो, ये ट्रांसफॉर्म हो, ये नेगेटिव से पॉजिटिव में बदले। But the thing is Taurus, आप बहुत जल्दबाजी कर रहे हो, आप बहुत जल्दी चाहते हो चेंजेस कि अभी चेंज हो जाए, अभी ये हो जाए, अभी वो हो जाए, अभी मुझे जवाब मिल जाए। But that is not how the universe works. So obviously आप चेंजेस देख पाओगे, जो नेगेटिव है वो पॉजिटिव में ज़रूर बदलेगा, पर उसके लिए you have to be patient, you have to be patient. अगर कुछ हील हील करना है हील करो, अगर कुछ लाइक like, अपने फियर्स के साथ, डार्क साइड के साथ, अपने शैडो साइड के साथ आपको काम करना है वो करो। But do something that will make you happy और your like situation more stable Taurus. ठीक है, अपने आसपास के सिचुएशन को पहले चेंज करो। ये मत सोचो कि कब लाइक कोई दूसरा पर्सन चेंज होंगे, कब कोई दूसरा सिचुएशन चेंज होगा, कब वो फ्रेंडशिप चेंज होगा, कब मुझे बेटर जॉब मिलेगा। पहले खुद को डेवलप करो। मैं नहीं कह रही हूँ कि आप डेवलप नहीं हो या आप बुरे हो, मेरा वो मतलब नहीं है। खुद को डेवलप करो मतलब आप इस वक्त जो लेवल में हो खुद को लेवल अप करो, कुछ नया करो, खुद के लिए करो, दूसरों के लिए नहीं। सेल्फ लव प्रैक्टिस करो Taurus, because beautiful energies will come in. जो जो नेगेटिव है वो पॉजिटिव होगा, फ्यूचर में पॉजिटिव एनर्जीज आएंगे, बट मुझे वो बहुत स्लोली आते हुए दिख रहे हैं। सो, वो जो स्लो प्रोसेस है उस प्रोसेस को आपको ट्रस्ट करना ही पड़ेगा। You can not run from it, you can not like fast forward it. आप कुछ भी जल्दबाजी में नहीं कर सकते बिकॉज यूनिवर्स आपके टाइम से नहीं चलेगा Taurus. So try and heal yourself, be very patient with yourself and be very confident with yourself. ठीक है, so that is what I have for you Taurus. I hope ये रीडिंग आपको रेजोनेट किया होगा, आपको अच्छा लगा होगा। अगर किया है then please do like, share and subscribe to the channel, be a part of the family, and मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care and goodbye.